श्री राम हिंदू धर्म के एक प्रमुख आदर्श पुरुष हैं जो रामायन महाकाव्य के प्रमुख पात्र में प्रस्तुत हैं। वे आदर्श पुरुष, सत्य और धर्म के प्रतीक माने जाते हैं और हिंदु धर्म के अनुयाईयों के लिए आदर्श राजा के रूप में जाने जाते हैं। श्रीराम का जन्म संबंधित रामायन के अनुसार त्रेता युग में हुआ था। वे भगवान विश्णु के साकार अवदार माने जाते हैं जिनका मुख्य उद्देश धर्म की स्थापना और असुरों के विनाश का था। रामायन में उनकी जीवनी, उनके धर्मप्रिय राजा के रूप में कारियों और सीता हरन के बाद लंकापुरी के राजा रावन के विनाश की कहानी है। श्री राम के जीवन और कारियों की महत्वपूर्ण बातें, उनके जीवनकाल से ही विभिन्न साहित्य और कविताओं में प्रस्तूत हैं, जिनमें उनकी भक्ती और नैतिक्ता को महत्वपूर्ण रूप से उजागर किया गया है। श्री राम की कथा, अध्वितियता, भक्ती और धर्म की महत्वपूर्ण सिध्धान्तों को उजागर करती है, जो आज भी हिंदू समाज में उन्हें पूजनिया बनाए रखते हैं। जीवन का प्रारंब आयोध्या नगर में हुआ था, जहां उनके पिता राजा दशरत राज्ये करते थे। उनका जन रात्री के चंदर्मा नक्षत्र में हुआ था, जिसके कारण उन्हें राम कहा गया। बचपन से ही उनका आदर्श और धर्म भाव विकसित हुआ और वे विद्या, शस्त्र और कला में निपून थे। श्री राम ने सीता के साथ स्वयमवर में धनुष बनाने और तोड़ने का प्रयास किया और उन्हें जीत कर विवाह किया।